नमस्क्कार दोस्तों टॉनिंग पटेक्निकल में आपका स्वागत है मैंमेश किसनसोंनी और आज क्या है आपके laptop में कि ये दिन्जी का पेर होता है दोस्तों इसको देख सकते हैं देख सेंगल है एक left का एक right का है दोस्तों ये LCD को मांड करके आपके laptop के base body से अटेच करके रखता है जब आप laptop open करते हो open अगर यह खराब हो जाए तो प्लीज आप इसको एस सुने चेंज करा लिए रीजन इस दैट कि अगर यह हिंजी जैसे खराब होता है इसको समझना बहुत आसान है आपका लैपटॉप खुलने में बहुत दिक्कत देगा बहुत जोर लगाना पड़ता है कभी कभी टाइट हो सुने चैनल को यह चरौक के अदर टमंटे गोटथ होता है कि क्या बाएट जाता है तो दोस्टो स्ना चाहता हो कि अगर यह इंजींज अगर खराब हो जाए तो कि इसके डिशडवंटेज क्या है तो disadvantage दोस्तों आप देख सकते हो, यह जो base body का यह जो portion है आपका, यह बहुत बुरी तरह damage हो गया है, इसको तोड़ कर, यहाँ पर देखिए, यह जैसे यह jam हो जाता है, वैसे यह base body को यह तोड़ देता है, या तो आपकी जो body कमजोर होगी, base body या जो LCD panel की body, वो चीज़ों तोड़ देगी, like that अगर आपका base body मजबूत है, तो वो कही नगए LCD को crack कर सकती है, आइदर आपके base body को crack कर देगी, और इसमें आपका काफी नुकसान हो जाएगा, दोस्तो base body change करना, बहुत महिंगा पड़ जाता है, और दूसरी बात दोस्तो original body नहीं मिलेगा, चाइना base body मिलेगा, अगर original भी आप डालते हो, तो नहीं नहीं, तो 3000 to 5000 base body ही आता है, आप 2000 बचाने के चक्कर में 3000 plus 2000 hinges का, ये 5000 आपको बहुत महिंगे पड़ सकते हैं, तो दोस्तो मैं इसलिए चाता हूँ कि आपके laptop का अगर hinges खराब हो जाता है, तो please as soon as change करा लिए, ये रिखिए बहुत टाइट है, हाथ से खुलता नहीं, जन्दी घूमता नहीं है, तो ये इसके disadvantage हैं, कि आपका laptop का base body खराब कर देगा, ऐदर LCD तोड़ देगा, simple language में अगर बोलू तो आपको ये bear नहीं करना है, खर्चा, तो आप इसको as soon as change करा लेजिए, काफी time लोग ऐसे ही चला लेते हैं, कि हाँ बबाद चल रहा है, जाम है, तो क्या हुआ, oil डालेंगे, oil नहीं डालना है दोस्तो, oil डालने से और ही जाम हो जाएगा, अब आप सोचेंगे, oil डालने से कैसे जाम होगा, जैसे आप oil डालेंगे, उसमें बहुत सारे धूर मिट्टी चिपक जाते है, और जो gap होता है, वो धूर मिट्टी हो, gap को कवर कर लेने के बाद, वो और टाइट और जाम हो जाता है, दोस्तो, तो इसको आप नया ही डाल देजिए, आप सोचिए मत, तो दोस्तो, इसी के साथ मैं अपना वीडियो समाप करता हूँ, और आगे भी जानकारी पाते रहने क के लिए, प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिए, मैं आने आले समय में और बहुत सारे वीडियो डालूँगा, और दोस्तो, और एक बार मैं कहना चाहूँगा, कि मैं छमा मानता हूँ, कि मैं बीच में कुछ वज़स से वीडियो नहीं डाल पाया, दाने वार,